जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BANKNifty के बारे में। BANKNifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने इंपॉर्टेंट लेवल्स को फॉलो किया है, कल किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं, क्या ऑप्शन चेन डेटा बन के आ रहा है, सेक्टर वाइज और स्टॉक वाइज भी हम एनालिसिस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 2500 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं टेलीग्राम के बारे में आपको बताना चाहूँगा। बहुत सारे लोग बाकी टेलीग्राम चैनल्स को ज्वाइन कर लेते हैं ये समझ के कि वो Mr.Scalper का ऑफिशियल चैनल है। हमारा केवल एक ही ऑफिशियल चैनल है जो कि है Mr.Scalper ऑफिशियल, जिसमें 60,800 के आसपास मेंबर्स हैं। आप लोगों का बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। इस चैनल के अलावा अगर आप और किसी चैनल में हैं तो वो एक फेक चैनल है जो कि सिर्फ आ, मेरे भरोसे पे आप लोगों को कुछ ना कुछ जो है वो ट्रेड देने का या बाकी सारी चीज़ें करने की कोशिश कर रहा है। तो अगर कोई ऐसा कर रहा है तो प्लीज़ एक तो आ, उन्हें रिपोर्ट करें और उस चैनल से एग्जिट करके आप लोग हमारे चैनल जो ऑफिशियल चैनल है उसके अंदर ज्वाइन कर जाएं, आपके लिए बेहतर होगा। क्योंकि बहुत सारे लोग गलत ट्रेड्स में या गलत ट्रेडिंग आइडियाज़ में फंस जाते हैं और उसके बाद बोलते हैं कि सर आपने ऐसा दिया था या नहीं दिया था। तो मैं उनको केवल मैं बता रहा हूँ इस चीज़ के बारे में। अब मार्केट की बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़, BANKNifty में आज के दिन ओपनिंग कहाँ पे हुई? 350 पे। हमारा आज के लिए लेवल क्या था? 38,353। ये जो टॉप था, मार्केट अगर इस टॉप को ब्रीच कर देता, मार्केट में आज हमें 38,500 और 38,700 ऊपर के लेवल्स जो हैं वो देखने को मिलते। बट फर्स्ट कैंडल जो 5 मिनट की कैंडल है, इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ लेवल्स के ऊपर फोकस करो। कितना ब्यूटीफुली लेवल को आज मार्केट ने सपोर्ट दिया है BANKNifty में। आप देखिए 38,350 से रिवर्सल होना स्टार्ट हुआ, ये रुका कहाँ पे? हमारा पहला सपोर्ट रेंज 38,050, 38,120, ये एक रेंज मैंने कल आपको बताई थी। ये रेंज ब्रेक होती तब हमारे पास कौन सा एक सपोर्ट जो मैंने कल आपको बताया था 37,850 से 880 की रेंज, ठीक है। तो ये हमारा एक सपोर्ट रेंज था। मार्केट ने इसको ब्रीच किया, रीटेस्ट हुआ इसका और उसके बाद दोबारा से फॉल कंटिन्यू करा। ऑनेस्टली स्पीकिंग मेरे को एक्सपेक्टेशन थी एक जो मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस था 37,400 का लेवल, मार्केट मेरे को एक्सपेक्टेशन थी 400 450 के आसपास से रिवर्स कर जाएगा, बट फॉल को इसने एक्सटेंड किया। मे बी जो शेक ऑफ होता है मार्केट का, आपको पता है मार्केट कमज़ोर ट्रेडर्स को निकालने की कोशिश करता है। अगर मार्केट को बुलिश मोमेंटम भी कंटिन्यू रखना है। तो कमज़ोर ट्रेडर्स को निकालने के लिए, वीक हैंड्स को निकालने के लिए मार्केट एक शेक ऑफ देता है और वो शेक ऑफ इतना ब्रूटली आया कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स को ब्रीच किया, बट उसके बाद जो है रिवर्स होना स्टार्ट हो गया और ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग, मतलब अगर आप लो से देखें तो 700 पॉइंट की शॉर्ट कवरिंग हमें BANKNifty में देखने को मिली और वन साइडेड शॉर्ट कवरिंग। ढाई बजे के बाद अगर आप देखें एक भी कैंडल जो है आपको रेड दिखाई नहीं देगी, लगातार 700 पॉइंट का आपको सीधा इसमें ट्रेड मिला है। तो बहुत aggressive short covering second half में देखने को मिली, बट इस फैक्ट को हम डिनाई नहीं कर सकते कि ऊपर से पहले BANKNifty 1000 पॉइंट से ज़्यादा फॉल किया था। तो बहुत एक्सट्रीम हेक्टिक वॉलेटाइल डे आज के दिन रहा है ट्रेडर्स के लिए, स्पेशली BANKNifty के ट्रेडर्स के लिए। अब कल किस तरीके का प्लान हम बना सकते हैं, सबसे पहले ऑप्शन चेन डेटा की तरफ चलते हैं। इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, आज के दिन ये जो शॉर्ट कवरिंग आई है इसमें अगर आप देखें लगभग 37,500 से 37,900 का जो स्ट्राइक प्राइस का एरिया है, यहाँ पे जो कॉल राइटर्स हैं ये थोड़े ज़्यादा थे, बट इन्होंने जब अपनी जो शॉर्ट्स है उनको कवर किया तो इनकी जो चेंज इन ओआई में आपको नंबर्स दिख रहे होंगे वो थोड़े कम दिख रहे होंगे, पर फिर भी 25,000 जो ओपन इंटरेस्ट है ओवरऑल वो 37,500 की कॉल्स पे फंस गया है, क्योंकि उन्होंने इतनी अंदर जो है deep in the money call writing कर दी है। 37,700 पे 12,000 के आसपास फंसा है, 37,800 पे 21,000 और 37,900 पे 17,000। यहीं हम पुट साइड की बात करें तो पुट राइटिंग जो आज के दिन है वो नहीं हुई है। एक मीनिंगफुल लेवल जहाँ पे पुट राइटिंग हुई है वो लगभग 37,300 का है, बहुत दूर का सपोर्ट है। बट ओवरऑल अगर हम 37,500 से 37,900 तक देखें, हल्की फुल्की पुट अनवाइंडिंग अगर हम देखें तो पुट राइटर्स ने थोड़ा बहुत अपना हाथ खींचा है। जो फॉल आया था उसमें पुट राइटर्स थोड़े बहुत निकले, बट उसके बाद दोबारा से जो है एंड में पुट राइटिंग करी गई है। और मार्केट अभी भी अगर आप देखें 37,500 से लेकर 37,900 तक अच्छी खासी हम लोगों को पुट राइटिंग देखने को मिल रही है। तो अभी BANKNifty का अगर पुट कॉल रेशियो की बात करते हैं हम लोग तो 0.83 का है। nifty का मैंने आपको बोला था क्लियर ओवरसोल्ड है, बट BANKNifty का जस्ट because ये एंड में 700 पॉइंट का इतना एग्रेसिव मूव आ गया ऊपर की साइड में, इसमें काफ़ी हद तक जो है वो शॉर्ट्स निकल चुके हैं। अभी भी मैं ये नहीं कह रहा कि BANKNifty का पुट कॉल रेशियो कंफर्टेबल पहुंच चुका है, ओवरसोल्ड कैटेगरी जो सिनेरियो है उसके आसपास ही घूम रहा है, बट इतना एक्सट्रीम ओवरसोल्ड नहीं है जितना कंपेरेटिवली nifty का है अभी भी, ठीक है। तो उतना ओवरसोल्ड नहीं है nifty के मुकाबले, बट अभी भी इसमें शॉर्ट्स फंसे हुए हैं। तो अगर हम ऊपर की साइड रेजिस्टेंस देखें 38,000 की स्ट्राइक पर लगभग 70,000 के आसपास जो है वो ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। 38,100, 200, 300, 400, 500 हर लेवल पे दबा के कॉल राइटिंग है। 30,000, 45,000, 30,000, 50,000 इस हिसाब से। अच्छी चीज़ क्या है कि 38,000 के ऊपर अभी भी 50,000 से ज़्यादा जो है वो पुट राइटिंग बैठी हुई है, मतलब पुट राइटर्स अभी भी ओपन इंटरेस्ट बना के बैठे हुए हैं इस उम्मीद में कि मार्केट जो है वो 38,000 के ऊपर एक्सपायर होगा। तो ये एक अच्छा संदेश है। बट आज के दिन जो डे है वो डोमिनेट करा है कॉल राइटर्स ने। अगर हम थर्टी सेवन थ्री हंड्रेड को छोड़ दें तो इस बार चार्ट में आपको क्लियरली दिख रहा होगा हर लेवल पे जो है वो कॉल राइटिंग करी गई है। केवल थर्टी सेवन थ्री हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड के लेवल पे पुट राइटिंग हुई है, बाकी आज पूरी हर जगह हर स्ट्राइक प्राइस पे BANKNIFTY में कॉल राइटिंग हुई है और पुट की अनवाइंडिंग हुई है, जो कि <laughs> चार्ट अगर आप देखें इतना ज़बरदस्त फॉल आया तो वो एक्सपेक्टेड था। अब हम कल क्या कर सकते हैं, देखिए अभी भी कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, 850, 800 की रेंज, ठीक है। अभी आप 880 का लेवल जो है वो अपने चार्ट से निकाल दीजिए। 850 से लेकर 750 की रेंज, लोअर एंड 750, ये अब एक जो है सपोर्ट की तरह एक्ट करना चाहिए मार्केट के लिए। अगर दोबारा से मार्केट इस लेवल को ब्रीच करता है नीचे की साइड 850 एंड 750 को, तो दोबारा से मार्केट नीचे की साइड जाएगा। नीचे की साइड का पहला टारगेट क्या बन के आता है, वो 600 बन के आता है, उसके नीचे जाता है तो लगभग 500 450 के लेवल दोबारा से टेस्ट हो सकते हैं अगर हम इसके नीचे जाते हैं तो। ऊपर की साइड का अब अपने को ट्रेंड कब दोबारा देखने को मिलेगा, देखो ये जो रेजिस्टेंस था जहाँ पे मार्केट ने एक टाइम पे हम देखें तो डबल टॉप यहाँ पे बनाया था, अब ये दोबारा से रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। 38,050 से लेकर 38,120 130 की रेंज ये दोबारा से अब एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगी। बट इस बार मैं उतना जो है बुलिश नहीं होऊंगा ये रेंज ब्रेकआउट होने पर। मेरे लिए अब बहुत इंपॉर्टेंट और क्रूशियल क्रिटिकल लेवल बन चुका है 38,353 50 की रेंज। इस रेंज को जब BANKNIFTY ऊपर की साइड तोड़ेगा तब एग्रेसिवली आप लोग लॉन्ग जाने की सोचना, मतलब हैवी पोजीशन के साथ या फिर फ्यूचर वगैरह बाय करके लेवरेज पोजीशंस के साथ, तब हम सोच सकते हैं। वरना क्वांटिटीज़ कम कर दीजिए क्योंकि विक्स बढ़ चुका है, वॉलेटिलिटी इंक्रीज होने वाली है, इस टाइप के क्रेजी मूव्स आपको देखने को मिल सकते हैं। और गलत क्वांटिटी लेकर आप गलत साइड मार्केट में अगर फंस गए तो कितना बुरी तरीके से मार्केट में कैपिटल साफ हो सकता है वो आज आपने देखा। जो लोगों ने मान लीजिए यहाँ पे शॉर्ट करा होगा, यार आधा घंटा भी नहीं दिया मार्केट ने उन्हें निकलने का, 700 पॉइंट जो है वो मार्केट ने यहाँ से ऊपर की साइड गया है। इसीलिए लेवल टू लेवल प्ले करते रहिए। इंपॉर्टेंट चीज़ मार्केट में ये है, पीसीआर भी आपको वॉच आउट करना होगा, काफ़ी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, बट इंपॉर्टेंट क्या है ना, जब मार्केट यहाँ से लेकर यहाँ तक फॉल कर गया, 500, 600, 700 पॉइंट फॉल कर गया, आपको दिख रहा है पुट कॉल रेशियो ओवरसोल्ड है, पीसीआर ओवरसोल्ड है। आप पीसीआर को आपको चेक करना है, बहुत लोग पूछते हैं वो कैसे चेक करते हैं। गूगल पे सिंपल आप सर्च कीजिए BANKNIFTY पीसीआर या फिर nifty पीसीआर, बहुत वेबसाइट्स पे बहुत वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आपको BANKNIFTY nifty का पीसीआर जो है वो हर 15 मिनट में अपडेट होता रहता है, वो आपको दिख जाएगा। मेरे पास जो है वो मेरे को लाइव अपडेट होता रहता है, बट आप जो है 15 मिनट के पीसीआर से आप काम चला सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। आपको वो पता चल जाएगा कितना ओवरसोल्ड या ओवरबॉट है, ठीक है। तो वो चीज़ें आपको देखनी होती है। ब्लाइंडली केवल मार्केट गिर रहा है, मेरे से वो मूव मिस हो गया है। बहुत सारे लोगों ने ज, शॉर्ट जो है वो एंड में शॉर्ट कौन करता है, वो ये करता है जब पूरा मूव मिस कर गया ना, वो एंड में जब गिरता है, क्योंकि एंड में एक बार बाउंस आने से पहले जो शॉर्ट कवरिंग मूव आता है उससे पहले एक फ्यूरियस तरीके से गिरना जो है वो शुरू होता है। आपने देखा जो लास्ट कैंडल है वो सबसे बड़ी कैंडल है फाइव मिनट चार्ट में अगर हम देखें तो आखिरी के 200 पॉइंट के फॉल की, 200-300 पॉइंट के फॉल की। तो जो लास्ट कैंडल में लोग फंसते हैं ना, उनको मार्केट फंसाता है और उसके बाद इसी तरीके से शॉर्ट ट्रैप में जो है वो फंसा के ऊपर की साइड लेके जाता है। तो ये आपको कंट्रोल रखना होगा आगे आने वाले कुछ दिनों में भी, क्योंकि वॉलेटिलिटी इंक्रीज होने वाली है ड्यू टू वर्ल्ड मार्केट, और चाइना ने कुछ डिसीजंस लिए हैं कमोडिटी को लेकर, उसकी वजह से चाइनीज़ मार्केट तो स्ट्रॉन्ग है, बट ओवरऑल अगर आप वर्ल्ड मार्केट देखें तो वहाँ पे हमें वीकनेस दिखाई दे रही है। ठीक है, तो सिंपल टर्म्स हमारे लेवल्स जो है वो सब सेट हो चुके हैं। अब हम nifty के सेक्टर वाइज अगर ANALYSIS यहाँ पे करते हैं तो सबसे पहले आईटी सेक्टर की बात करें। देखिए आईटी सेक्टर अगर हम टॉप से बॉटम निकालते हैं तो लगभग आईटी सेक्टर में साढ़े सात परसेंट का जो है वो एक फॉल आ चुका है टॉप से अगर हम देखते हैं तो आईटी सेक्टर को। तो अब ये कहाँ पे इसका एक स्ट्रॉन्ग बेस है, मेरे लिए जो पहला स्ट्रॉन्ग बेस बन के आ रहा है आईटी सेक्टर में वो आ रहा है लगभग thirty four thousand five hundred के आसपास। अभी भी जो लोग सोच रहे हैं कि हम लोग कहाँ पे जो है वो आईटी स्टॉक्स को बाय कर सकते हैं, मेरे लिए ये एक पहला रीजन होगा जहाँ पे मार्केट लगभग आठ से लेकर नौ परसेंट के आसपास जो है वो करेक्शन दे देगा, नौ परसेंट के आसपास करेक्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप जो बोलते हैं five percent of your capital पहला जो आपको लगाना होता है उस तरीके से आप लगा सकते हैं आईटी सेक्टर में। और उसके बाद फाइव परसेंट का और आपको फॉल मिलता है। मान लीजिए ये लेवल भी ब्रीच होता है तो मार्केट थर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड तक भी फॉल हो सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर मैं मूविंग एवरेजेस भी लगाता हूँ तो उसमें भी ये लेवल निकल के आ रहा है। तो अगर मार्केट यहाँ से भी आ, आपको जो है चार से पाँच परसेंट का फॉल और देता है तो आपको जगह रखनी होगी अपना जो पोर्टफोलियो है उसमें कैश रखना होगा कि मार्केट अगर यहाँ से चार से पाँच परसेंट आईटी सेक्टर गिरता है और तो मेरे पास खरीदने की जगह बचनी चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। तो ये हमारा आईटी सेक्टर के ऊपर हो गया। मेटल्स की बात करें, मेटल्स अभी भी एक रेंज में फंसे हुए हैं। अगर आप देखें तो अगर मैं सारे लेवल्स भी यहाँ पे निकाल देता हूँ, केवल मूविंग एवरेजेस के ऊपर भी देखूँ तो अब 5600 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है मेटल्स के लिए। ऑटो स्टॉक्स बहुत इंटरेस्टिंग लेवल पे है। देखिए ऑटो में आज ब्रेकआउट हो सकता था बट मार्केट में जो वीकनेस आई उसकी वजह से थोड़ा सेल ऑफ हुआ। अब ऑटो के लिए इंपॉर्टेंट टॉप क्या है, दस हज़ार आठ सौ का लेवल। दस हज़ार आठ सौ के ऊपर फ्रेश तेजी ऑटोज में बनेगी तो आपको वॉच आउट रखना है। F M C G twenty moving average के आसपास जो है वो आ चुका है, ट्वेंटी एम ए के पास हमें दिख रहा है, तो यहाँ से एक बाउंस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और एक सेक्टर जो आपको वॉच आउट करना चाहिए नेक्स्ट फ्यू डेज के लिए, और हो सकता है सेक्टर ऑफ द मंथ अगर कोई बन सकता है फॉर अक्टूबर ऑटो के साथ, तो वो फार्मा हो सकता है। तो फॉर्म फार्मा के ऊपर वॉच आउट करके रखिएगा। जितने भी फार्मा के स्टॉक्स है उनमें मेरे को काफ़ी अच्छा सेटअप दिख रहा है, अगर कोई मेरे को दिखेगा तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। तो ये स्टॉक सेक्टर के ऊपर आपको नज़र रखनी है। दस हज़ार चौदह हज़ार सात सौ माफ़ कीजिएगा, एक इंपॉर्टेंट लेवल है। ये जो साइडवेज कंसोलिडेशन हुआ है इसमें अगर 14,700 के ऊपर फार्मा सेक्टर का इंडेक्स निकलता है, बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हमें इसमें देखने को मिल सकता है, आपको वॉच आउट करके रखना है। रियलिटी हम बात कर ही रहे थे, प्रॉफिट बुकिंग आज के दिन देखने को मिली है रियलिटी में, क्योंकि भागा रियलिटी है अगर पिछले कुछ दिनों से हम देखें तो सबसे ज़्यादा। बट इश्यू कब होगा, जब पाँच four hundred and ninety, four ninety का आप इंपॉर्टेंट लो अब रियलिटी सेक्टर के लिए आप बना के रखिए। फोर नाइन्टी के नीचे आएगा ना तो दोबारा से पेन आना शुरू होगा, वरना ये एक सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। फाइनेंस की अगर हम बात करते हैं, डेली चार्ट अगर हम यहाँ पे देखें तो धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। स्पेशली एच डी एफ सी के जो एडवांस टैक्स के नंबर्स हैं वो बहुत ज़बरदस्त है, फोर्टी परसेंट इंक्रीज उसमें हुआ है। तो आप समझ सकते हैं जो क्यू टू के रिजल्ट्स आने वाले हैं वो कितने दमदार आने वाले हैं। हो सकता है उससे पहले जो ये शेकआउट हो रहा हो जो है वो मार्केट में कमज़ोर हैंड को निकालने के लिए हो रहा हो, but level to level play करना ज़्यादा प्रेफरेबल है, मार्केट चाहे किसी भी तरीके का हो। ओवरऑल सेक्टर वाइज सारे सेक्टर हमने जो है इसमें कवर अप कर लिए हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आएगी, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता है आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।